हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ में एक ऐसी recipe शेयर करने जा रही हूँ जो खाने में बेहद tasty लगती है और सभी को बहुत पसंद आती है और इस recipe का नाम भी tasty है। तो इसको बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे दो कटोरी मूंगफली के दाने, एक कटोरी बेसन और एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा, एक चौथाई चम्मच साइट्रिक एसिड और खाने वाला सफ़ेद नमक। और थोड़ा सा मैंने लिया लिया है यहाँ पर ऑरेंज food कलर। अब यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसमें हम डाल लेंगे अपना बेसन। अब इसके इसी में डालेंगे हम नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, मीठा सोडा और अब डाल रहे हैं हम इसमें साइट्रिक एसिड। तो इसको नींबू का सत भी बोला जाता है। तो इसको डालना बहुत ज़रूरी है। अगर ये आपके पास है तो आप इसी का यूज़ करें, अगर नहीं है तो आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब ये हमने food कलर डाल दिया। food कलर डालने से क्या होगा कि हमारी जो tasty बन के तैयार होंगी वो एकदम मार्केट के जैसा कलर आएगा। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी हमें बहुत थोड़ा थोड़ा सा करके ही डालना है, क्योंकि अगर ये पतला घोल बन जाएगा तो हमारी क्रिस्पी tasty नहीं बनेगी। तो बिल्कुल आराम से पानी डालें आप, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, क्योंकि बेसन में थोड़ा सा ही पानी में बहुत जल्दी से बेसन गीला हो जाता है। तो बस इसी तरह का हमें घोल चाहिए, बस इससे ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए आधा कप ही पानी लगा हुआ है हमारा। अब इसमें हम डाल देंगे हमारी मूंगफली। तो इनको बढ़िया से डाल के अच्छे से मिक्स कर कर इसको हम बढ़िया से मिक्स कर देंगे और इसको 15 से 20 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे। अब यहाँ पर हम बढ़िया से एक masala तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर काली मिर्च, लौंग, काला नमक, चाट masala, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा खड़ा धनिया लिया हुआ और एक दालचीनी का टुकड़ा। तो इन सब का बढ़िया से पीस कर हम एक अच्छा सा पाउडर तैयार कर लेंगे, ताकि ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। मिक्स में हम इसको बढ़िया से चला लेंगे तो। और हाँ फ्रेंड्स, इसमें आप एक बात का ज़रूर ध्यान रहें कि बेसन, जब भी आप कोई भी बेसन लें तो बहुत बारीक बेसन होना चाहिए, पतला बेसन होना चाहिए। अगर थोड़ा सा मोटा हुआ तो क्या है, कोटिंग थोड़ी सी अच्छे से नहीं हो पाती। पतला बेसन होगा तो मूँगफली पे बहुत अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा बढ़िया से चटपटा सा masala तैयार हो गया है। आप चाहें तो और तीखा करें, कर भी सकते हैं और मिर्ची की मात्रा बढ़ा सकते हैं आप, अगर आप बहुत तीखा खाते हैं। तो ये देखिए हमारा बढ़िया से मूँगफलियों पे बड़ी बढ़िया सी कोटिंग हो चुकी है। तो बस इतना ही गाढ़ा हमें चाहिए। तो फ्रेंड्स ये तेल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल की भी हमें मतलब उसका ध्यान रखना है कि तेल बहुत गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत स्लो होना चाहिए।
मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको फ्राई करेंगे और एक कलछी की पीछे की साइड से इस तरह से इसको चलाते जाएँगे ताकि ये आपस में चिपके ना, खुल जाएँ। तो बस एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। और तो कितना बढ़िया से कलर आ गया है। अब इनको बस निकाल लेंगे हम। तो फ्रेंड्स ये देखिए कितना आसान है इसको बनाना। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करें इसको बनाकर देखें। और खाने में भी बेहद tasty लगती है और एकदम मार्केट के जैसी तो बन के तैयार होती है। अब जो हमने इसका masala तैयार किया था तो इसको बस गरम गरम tasty पर ही डालना है ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो ये masala वगैरह आपको पहले से ही तैयार करके रखना है, क्योंकि जब tasty हमारी गर्म रहेगी तो उसी टाइम इस पर बढ़िया से चिपकेगा। और इस तरह से एक प्लेट लगाकर इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको recipe मुझे ज़रूर बताएँ कमेंट्स बॉक्स में।